आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे भक्ति मूवमेंट के एक और महान कवि Surdas की। Surdas ke pad और छंदों ने तो धमाल मचा दिया था। भक्ति मूवमेंट के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएट रहे हैं। लाख से ज्यादा पदों की इन्होंने रचना की। कृष्ण भक्ति इनका रहता था, सगुण फॉर्म ऑफ भक्ति। हालांकि कहीं कहीं हमको निर्गुण फॉर्म ऑफ भक्ति भी देखने को मिलता है, लेकिन इन्होंने सगुण फॉर्म ऑफ भक्ति को अपनाया। आपको पता ही है दो तरीके की भक्ति होती है, एक सगुण और एक निर्गुण। ठीक है, सगुण जिसका फॉर्म होता है मूर्ति रख के आप ध्यान लगा सकते हैं, निर्गुण फॉर्मलेस। ठीक है, निर्गुण भक्ति की बात करें दोस्तों तो रविदास, जिनकी बात हमने ऑलरेडी की हुई है, ठीक है, उसको भी आप उन कैटेगरी में रख सकते हैं। इधर अगर हम बात करते हैं तो कबीर, सबसे इंपॉर्टेंट कबीर। और अगर सगुण की बात करें तो मीराबाई, जिनकी हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, Surdas और भक्ति मूवमेंट की भी मैं बात कर चुका हूं, उस पर भी पूरा सेपरेट लेक्चर है, ठीक है ना। तो Surdas का जो नाम है वो बहुत बड़ा है, ठीक है, हिंदी साहित्य में बहुत बड़ा है। साथ ही साथ इनकी राइटिंग्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सवाल पूछे जाते हैं दोस्तों, जिनका हिंदी लिटरेचर है मेंस में, Surdas से तो बहुत ज्यादा सवाल आते हैं। तो आज हम Surdas की बात करेंगे, इनके जीवन परिचय को देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिडर्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने एक बहुत ही अच्छी किताब लिखी है, फेलियर टू ट्रायम्फ, आप उसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। दोस्तों StudyIQ का ऐप आ गया है, आप उसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए। फिलहाल ये एंड्रॉइड के लिए है, लेकिन बहुत ही जल्द आईओएस पे भी अवेलेबल हो जाएगा। मेरे बहुत सारे कोर्सेज हैं दोस्तों, मैंने काफी माइक्रो कोर्सेज बनाए हैं, मैंने इंपॉर्टेंट एम्पायर्स कवर किए हैं, मैंने, अ, जो इंडियन एम्पायर और वर्ल्ड एम्पायर वो कवर किया है, सारी बैटल्स कवर की हैं, तो सब कुछ मैंने कवर किया है। आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज भी आते हैं, तो आप इसको भी अवेल कर सकते हैं। ट्विटर पे आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम बात करते हैं Surdas के जन्म की, तो देखिए इन एग्जैक्ट इनका जन्म कब हुआ था हमको नहीं पता, और ये सबके साथ प्रॉब्लम है। देखिए ये जो भक्ति मूवमेंट था, पहले आप भक्ति मूवमेंट को समझिए। भक्ति मूवमेंट क्या था? भक्ति मूवमेंट यहाँ पे अपनी बायोग्राफी या ऑटोबायोग्राफी लिखने के लिए नहीं था। भक्ति मूवमेंट जो है वो साउथ से शुरू हुआ सेवेंथ सेंचुरी से, ठीक है ना, आज से 1300 साल पहले साउथ से शुरू हुआ, सेक्ट में जब डिव-, डिवीजन हो गया एक तरीके से, अब वो मैंने कवर किया भक्ति मूवमेंट में। और उसके बाद वो बढ़ते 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 नॉर्थ में भी आया, लेकिन नॉर्थ वाला जो मूवमेंट था वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा, क्योंकि नॉर्थ में कुछ अलग, अलग ही चल रहा था, यहां पे कल्चर भी अलग था, ठीक है। प्रॉब्लम ये थी कि जो हमारा वर्ण सिस्टम था उसके रूट्स बहुत गहरे हो चुके थे, ठीक है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, इन्हीं को ही सब मिलता था, है ना। और ऊपर से देखिए धर्म तो ठीक है, धर्म का रहना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन उसकी अच्छी टीचिंग्स रहे तो ज्यादा अच्छा है। कुछ धर्म के ठेकेदार क्या करते हैं, धर्म को पूरा बदल देते हैं, है ना, और वो अपने हिसाब से चीजों को इंटरप्रेट करते हैं। ऐसे क्रिश्चियनिटी में भी हुआ, ऐसे इस्लाम में भी हुआ, और ऐसे हमारे यहां भी हुआ, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं उस समय छोटी छोटी चीजों के लिए पूजा करानी पड़ती थी और उसके लिए पंडित बहुत पैसा मांगते थे, है ना। आपको अगर दर्शन करने हैं तो आप मंदिर जाइए, तीर्थ यात्राएं करिए, भगवान का नाम ये ऊपर के वर्ण के ही लोग ले सकते थे। तो भक्ति मूवमेंट ने क्या किया, देखिए भक्ति मूवमेंट ने यह बताया कोई कहीं पे भी है वहां से भी भगवान की पूजा कर सकता है, भगवान में लीन हो सकता है, प्रार्थना कहीं से भी हो सकती है, कहीं पे जाने की जरूरत नहीं है और कोई भी कर सकता है, ठीक है। भगवान कभी भी भेदभाव नहीं करता। कमजोरों को यहां पे हथियार मिल गया एक तरीके से। तो यह सबसे बड़ा एक अचीवमेंट था जो भारत में भक्ति मूवमेंट चालू हुआ। अब ऐसे कैसे हो गया? अब ऐसे रातों रात तो हो नहीं जाएगा। ये हुआ जो पोएट्स हैं, ठीक है, जो कवि आए, जो भक्त आए, उनकी वजह से, Surdas की वजह से हुआ, तुलसीदास की वजह से हुआ, रहीम की वजह से हुआ, मीराबाई की वजह से हुआ, गुरु नानक की वजह से हुआ, गुरु रविदास की वजह से हुआ, इन सबकी वजह से। और भी बहुत सारे पोएट्स हैं भक्ति मूवमेंट के, ढेरों पोएट्स हैं दोस्तों, ठीक है। तो इन सबकी वजह से ये मूवमेंट फैला और लोगों ने जब इनको पढ़ा, जब इनका इंटरप्रिटेशन हुआ, तो लोगों को पता लगा कि हाँ बिल्कुल सही बात है, हम भक्ति कहीं से भी कर सकते हैं। और ये खड़े हो गए, उस सोसाइटी के खिलाफ खड़े हो गए जो ये बोलते थे कि अगर भक्ति करनी है तो मंदिर में ही आओ, पूजा करवाओ, और उसके भी बाकायदा पैटर्न्स होते हैं। लेकिन ये सारी बंदिशें यहां पे तोड़ दी। बस दिल अच्छा होना चाहिए, भक्त अच्छा होना चाहिए, यही चीजें चाहिए भक्ति के लिए। तो Surdas ने भी यही किया, Surdas भी भगवान कृष्ण की भक्ति में लीन हो गए। तो यहां पे ऑटोबायोग्राफी, ज्यादातर पोएट्स ने अपनी ऑटोबायोग्राफी नहीं लिखी। अब ये जो पद हैं, जो छंद हैं, उसी उन्हीं में से ही निकाला जाता है कि क्या-क्या इसमें रेलेवेंट चीजें हैं। जैसे Surdas ने अपने बारे में कुछ पदों, कुछ छंदों में बताया है, तो उस हिसाब से अगर हम देखें, इसमें वैसे तो स्कॉलर्स के बीच में मत है कि इनका जन्म कब हुआ था। कुछ लोग बोलते हैं 1478 में हुआ, कुछ लोग 1483, कुछ लोग 1561, कुछ लोग 1584, लेकिन इतनी तो बात पक्की है फिफ्टींथ सेंचुरी में जन्मे, लेट फिफ्टींथ सेंचुरी में। वो भी ज्यादातर जो मानते हैं यहाँ पे, जो स्कॉलर्स हैं वो मानते हैं कि इनका जन्म 1478 या फिर 1483, जिसमें 1478 को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, तभी इनका जन्म हुआ है ना। अब इनके, इनका जन्म एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। पिताजी जो थे सारस्वत ब्राह्मण पंडित रामदास, गरीब परिवार था इनका, बहुत अमीर परिवार नहीं था। अब यहां पे यह बोला जाता है कि Surdas जो थे, आप देखिए आपने तस्वीर में एक चीज गौर की कि नहीं, Surdas जो थे वो अंधे थे, उनकी दृष्टि नहीं थी, वो दृष्टिहीन थे बचपन से ही। अब इसमें भी मत है, ठीक है। वैसे तो Surdas को, Surdas की, Surdas को दृष्टिहीन कवि ही माना जाता है, ठीक है, लेकिन यहां पे भी स्कॉलर्स के बीच में मत है, क्योंकि दोस्तों Surdas ने कृष्ण लीला का, कृष्ण राधा का, गोपियों का इतना खूबसूरत वर्णन किया है दोस्तों, आप उसमें खो जाएंगे। जो मनोवैज्ञानिक वर्णन है ना, रियलिटी लगती है बिल्कुल कि सामने सब कुछ हो रहा है। तो इतना खूबसूरत वर्णन एक अंधा इंसान कर ही नहीं सकता।
बिना देखे कोई कैसे करता है? अब इसमें दोस्तों एक और चीज है, भगवान कृष्ण की दिव्य दृष्टि थी इनके ऊपर, भगवान कृष्ण इनकी स्वयं आंखें थे। एक कहानी है दोस्तों, मैं बताना चाहूंगा कि एक बार Surdas एक कुएं में गिर गए। बचपन से ही ये भगवान कृष्ण की भक्ति में लीन हो गए। इन्होंने पहले शिक्षा ली, पहले चलिए मैं आपको शुरू से बताता हूं, फिर इस स्टोरी पे आता हूं। यह पता चल गया आपको कि इनका जन्म, अच्छा हाँ, जन्म इनका उत्तर प्रदेश में हुआ था, ठीक है, जन्म इनका उत्तर प्रदेश। अब इसमें भी विवाद है दोस्तों, जन्म में भी कुछ लोग बोलते हैं कि इनका जन्म रनकुट्टा गांव में हुआ था, मथुरा और आगरा के पास है ये, ठीक है, जो आगरा जो रोड जाती है आगरा टू मथुरा में, वहीं पे ही पड़ता है रनकुट्टा। कुछ लोग बोलते हैं दिल्ली के पास इनका जन्म सीही गांव में हुआ था, इसमें भी मत है, लेकिन ज्यादातर लोगों का रनकुट्टा मारना, मा, मानना है, ठीक है। तो ये चीज है। उसके बाद एक चीज पे तो हर स्कॉलर सहमत होते हैं कि इन्होंने जो अपनी शिक्षा ली वो श्री वल्लभाचार्य से ली। इन्होंने श्री वल्लभाचार्य जो कि यमुना रिवर, जो कि यमुना, अब यमुना दिल्ली से भी बहती है और इधर आगरा से भी, आगरा की तो मेन नदी है यमुना, ठीक है। तो यहां पे यमुना पे गौ घाट पे श्री वल्लभाचार्य जो कि खुद भी ब्राह्मण थे, उनसे इन्होंने शिक्षा ली। और ऐसा बोला जाता है कि Surdas और वल्लभाचार्य में उम्र का ज्यादा डिफरेंस नहीं था, ज्यादा एज डिफरेंस नहीं था, बिल्कुल बराबर ही एज के थे। वल्लभाचार्य इनसे दस दिन ही बड़े थे, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। ज्यादातर अब इसमें भी मतभेद है, ठीक है। तो इन्होंने अपनी ये हम देखते हैं कि पूरी शिक्षा ग्रहण की और यहां पे वल्लभाचार्य ने Surdas को पढ़ाया, पढ़ाया, गोवर्धन पर्वत ले गए और वहां पे इन्होंने शिक्षा ली और उसके बाद कृष्ण भक्ति में ये विलीन हो गए। दोस्तों क्या हुआ कि Surdas जो थे वो कुएं में गिर गए। अब जब कुएं में गिर गए तो वो काफी टाइम तक वहीं पे थे, ठीक है। तब बताया जाता है कि भगवान कृष्ण ने इनको दर्शन दिया, भगवान कृष्ण ने इनको दर्शन दिया और उसके बाद भगवान कृष्ण ने इनको यह बोला कि हम तुम्हारे नेत्र लौटा देंगे। लेकिन भगवान Surdas ने बोला कि देखिए नेत्र को लेके मैं क्या करूंगा, मुझे मोह माया में पड़ना नहीं है, मेरे तो खाली एक ही भगवान है, वो हैं आप, है ना। नेत्र खोलूंगा तो चीजों को देखूंगा, आपसे ध्यान भटक जाएगा, तो मैं अंधा ही ठीक हूं, मुझे नेत्र नहीं चाहिए। यह सुन के भगवान कृष्ण इतने ज्यादा खुश हुए कि इन्होंने इनकी दिव्य दृष्टि खोल दी, ठीक है। इन जो होता ना सिक्स्थ सेंस, वो Surdas को दे दिया और भगवान कृष्ण ही इनकी दृष्टि बन गए। तो यह भी बोला जाता है कि इन्होंने उस लेवल को अचीव कर लिया था कि इनको देखने की जरूरत नहीं थी। लेकिन यह मतभेद है स्कॉलर्स के बीच में कि ये ब्लाइंड थे या फिर नहीं थे, हालांकि इनको ब्लाइंड ही माना जाता है, ठीक है, कि इन्होंने जो भी रचनाएं की ये देख नहीं सकते थे, दिव्य दृष्टि से इन्होंने रचनाएं की, ठीक है। और कमाल का भगवान कृष्ण का जो वर्णन इन्होंने किया है दोस्तों, कमाल का किया है, ठीक है।
इसमें हमको श्रृंगार रस, इनकी रचनाओं में हमको श्रृंगार रस देखने को मिलता है, हमको भक्ति रस देखने को मिलता है, हमको सारी चीजें, हमने हमको करुणा भाव, अलंकार का इतना खूबसूरत प्रयोग किया है कि हम क्या करें दोस्तों। अलंकार आपको पता ही है, हिंदी लिटरेचर में अलंकार बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अलंकार मतलब गहना, ठीक है। तो हिंदी लिटरेचर में जब हम पद और छंद पढ़ते हैं तो जो राइटर है, अरे राइटर जो है वो अलंकार से छंद और पदों को सजाता है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने बहुत फेमस लाइन है दोस्तों जो Surdas के बारे में लिखी है कि Surdas जब अपने प्रिय विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे पीछे दौड़ा करता है। उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपक की वर्षा होने लगती है। उपमा, रूपक, अनुप्रास, ये सब अलंकार है। रामचंद्र शुक्ल ने भी बहुत ज्यादा तारीफ की है, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने तो जो इन्होंने रचनाएं की है उससे 400 पदों को छांट के निकाला है। भ्रमर गीत जिसको बोला जाता है, यह भ्रमर गीत संग्रह है। और जैसा कि मैंने बताया दोस्तों कि Surdas टोटल भगवान कृष्ण की भक्ति ही करते थे, ठीक है। हालांकि कुछ एपिसोड हमको रामायण और महाभारत से भी देखने को मिलते हैं। Surdas की जो रचनाएं हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है सूर सारावली। सूर सारावली की बात करें तो इसमें एक लाख से ज्यादा पदों की रचना की थी, ऐसा बोला जाता है Surdas के बारे में। अब एक लाख बहुत हो गया, बहुत ज्यादा। लेकिन दोस्तों ज्यादातर वो रही नहीं, उनकी कॉपीज जो है वो खत्म हो गई। भैया ये फिफ्टींथ सेंचुरी का काम है, तो ये बचा कितने, कितने पद बचे? सात से आठ हजार पद, पद बचे, ज्यादातर खो गए, लॉस्ट, ठीक है। क्योंकि भैया 500 सालों तक कहां से रहेगा, तो प्रॉब्लम है ना, कोई इतनी बड़ी लाइब्रेरी तो उस समय मेंटेन करता नहीं था, है ना। तो सूर सारावली के ज्यादातर पद खो गए हैं, हमको मिलते नहीं, लेकिन जो सात से आठ हजार पद मिलते हैं दोस्तों वो भी कमाल के हैं। उसकी भी ज्यादा कॉपियां नहीं मिली, सौ ही कॉपियां मिली, सौ कुछ कॉपियां मिली, और उसी से ही हमने फिर सारावली को देखा। सात आठ हजार पदों में भी भगवान कृष्ण का ऐसा वर्णन किया है, भगवान कृष्ण की पूरी जर्नी, स्पेशली भगवान कृष्ण का जो बाल स्वरूप है, जो बचपन की शैतानियां है और जो बचपन उन्होंने बिताया, बचपन में कितने नटखट थे, उसका जो चित्रण किया है वो कमाल का है। ऐसा लगता है कि भगवान कृष्ण मानो सच में हमारे सामने ये लीलाएं कर रहे हो, है ना। फिर गोपियों का, भगवान कृष्ण और गोपियों का क्या रिलेशन था, कैसे वो शैतानियां करते थे, भगवान कृष्ण और राधा, राधा और भगवान कृष्ण के जो पद और छंद है वो तो बहुत ही ज्यादा मार्मिक है, प्रेम को दर्शाता है, श्रृंगार रस हमको देखने को मिलता है, लेकिन इसमें विरह का भी भावना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें, क्योंकि भगवान कृष्ण और राधा, कृष्ण और राधा जो है, राधा कृष्ण जो है, सॉरी जो लेडी है उनका नाम हमेशा पहले लिया जाता है, तो राधा कृष्ण जो है उनका जो प्रेम है वो कभी पूरा हो ही नहीं पाया, बहुत ज्यादा प्यार करते थे, ठीक है, लेकिन प्रेम अजर अमर होता है, भले ही राधा कृष्ण की शादी नहीं हुई हो, लेकिन यहां पे राइटर हमको यही दिखाने की कोशिश करता है कि प्रेम जो है वो अमर होता है। प्रेम भले ही, प्यार भले ही अंजाम तक नहीं पहुंचा हो, लेकिन वो रहता अमर ही है। भले ही शादी किसी और से शादी आपने कर ली, लेकिन जिससे प्यार किया वो अलग चीज होती है, ठीक है। तो ये राधा कृष्ण के बारे में तो बहुत ही कमाल का चित्रण किया है और ये सब हमको सूर सागर में मिलता है। इसमें हमको कृष्ण लीला देखने को मिलती है। सूर सागर जो है वो सबसे फेमस टेक्स्ट है Surdas का, ठीक है। इसमें सात से आठ हजार यहां पे पद मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों साहित्य लहरी भी है। साहित्य लहरी में हमको 118 वर्ष और सूर सारावली भी है, इसमें हमको 1107 छंद देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो ये सब Surdas की रचना है। एक नील दमयंती भी इन्होंने लिखा है, लेकिन ये महाभारत काल की रचना है। इसमें इन्होंने भगवान कृष्ण से थोड़ा सा हटके नील और दमयंती के बारे में इन्होंने समझाया है। और एक इनकी और रचना है, मैं इस समय थोड़ा सा भूल रहा हूं, ठीक है, मुझे याद नहीं आ रही है। एक इनकी और रचना है। टोटल इन्होंने पांच रचनाएं की थी, ठीक है, जिसमें से सूर सागर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें लिखा नहीं है, I am really sorry, ठीक है। सूर सागर इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो ये चीज है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि सूर, यहां पे Surdas की मृत्यु कैसी हुई, ये भी किसी को नहीं पता, इस पे भी अलग-अलग मत हैं। कब हुई ये तो पक्की बात है कि अगर 1478 में ये जन्मे हैं तो इनकी मृत्यु भी लगभग फिफ्टींथ सेंचुरी के मिड ऑफ फिफ्टींथ सेंचुरी के, मतलब मिड ऑफ सिक्सटींथ सेंचुरी के आसपास हुई होगी, ठीक है। लेकिन वही चीज है कि हम पुख्ता तौर पे इसमें बता नहीं सकते, ठीक है। यहां पे भगवान कृष्ण के अलावा प्रकृति का भी, प्रकृति का भी वर्णन बहुत अच्छे से किया है। प्रकृति सौंदर्य का भी वर्णन हमको देखने को मिलता है अगर हम Surdas की बात करें, ठीक है। तो ये चीज है। और भाषा, भाषा क्या थी? भाषा इनकी ब्रिज भाषा, ब्रिज भाषा में, ब्रिज भाषा ने, ब्रिज भाषा में मीराबाई ने भी लिखा, ब्रिज भाषा में Surdas ने भी लिखा, ठीक है। तो ब्रिज भाषा बहुत इंपॉर्टेंट भैया, ब्रिज भाषा तो भगवान कृष्ण की भाषा थी, ठीक है। तो ये तो इनकी भाषा होगी ही होगी, है ना। और ऐसा बोला जाता है कि Surdas गाते बहुत अच्छा थे, इनका कंठ बहुत मधुर था। भैया जिसको गाने का वरदान होता है, जिसका गला अच्छा होता है ना, जिसकी आवाज अच्छी होती है और जो अच्छा संगीत गाता है, तो वो तो सीधा डायरेक्ट उसका कनेक्शन होता है भगवान से, है ना, क्योंकि आप मधुर आवाज से यूनिवर्स से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज थी। तो ये Surdas के बारे में ये एक छोटी सी जीवनी, I hope आपको पसंद आई होगी। हाँ, इनके काव्यों की अगर बात करें, इनके काव्य की बात करें, छंद और पदों की बात करें, तो वो मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया है, वो आप पढ़ सकते हैं दोस्तों, अवेलेबल है। अगर आप चाहेंगे तो मैं उसका भी रिव्यू कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.